क्या दोस्तों अगर आपका भी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का एटीएम कार्ड ब्लॉक हो चुका है और आप चाहते हैं कि दोस्तों unblock करना, लेकिन दोस्तों आप unblock नहीं कर पा रहे हो और काफी सारे यूजर को तो इस तरह का भी प्रॉब्लम को सामना करना पड़ रहा है, जैसा कि transaction failed करके। तो अगर आपका साथ भी दोस्तों इस तरह का भी प्रॉब्लम है तो भी दोस्तों इस वीडियो को एक बार ध्यान से देख लेना। मैं इस वीडियो में दोस्तों हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन बताऊंगा। अगर इस वीडियो को देखने के बाद मैं जो प्रोसेस बताऊंगा ऐसा तरीका फॉलो करने के बाद अगर आपका प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगा ना, तो दोस्तों मेरा वीडियो का कमेंट बॉक्स में आपका जो मर्जी आप दोस्तों कमेंट करके जाना, ठीक है। गालियां दे देना या गलत कमेंट कर देना, लेकिन दोस्तों उससे पहले इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लेना। मैं दोस्तों हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते, लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको एक पैसा कमाने वाला एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहता हूं। अगर आप ऑनलाइन से घर पे बैठे फ्री में दोस्तों मोबाइल फोन से पैसा कमाना चाहते हो ना, तो दोस्तों मेरा वीडियो का कमेंट बॉक्स में एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा। मैं दोस्तों उस वीडियो में बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन के बारे में समझा कर रखा है। दोस्तों आप अगर फ्री में पैसा कमाना चाहते हो तो उस वीडियो को डिटेल्स में देख लेना। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए दोस्तों आपको सबसे पहले अपना मोबाइल पे ippb mobile banking application को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पे एमपिन डालने के लिए बताएगा। तो आपने जो भी एमपिन आपने क्रिएट किया वो जो एमपिन यहाँ पे आपको एंटर कर देना। एंटर करने के बाद आप ippb mobile banking application के अंदर ओपन हो जाओगे। और अभी दोस्तों देखिए आपका सामने में एटीएम कार्ड को unblock करके मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे दोस्तों रुपए debit card वाला ऑप्शन पे मैं क्लिक करूंगा और उसके बाद यहाँ पे देख लेना रुपए debit card दोस्तों मेरा ब्लॉक हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो रुपए ब्लॉकेड debit card, मेरा जो एटीएम कार्ड दोस्तों ब्लॉक हो चुका है। और अभी आपका सामने दोस्तों ये जो एटीएम कार्ड को unblock करके मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए वीडियो को ध्यान से देख लेना, आपका दोस्तों हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सोल्व होगा। मैं आपको बता रहा हूं ना, बार बार दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं कि आपका प्रॉब्लम सोल्व होगा। तो आपको कहना दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देख लेना, ठीक है। तो अभी दोस्तों एटीएम कार्ड को unblock करने के लिए यहाँ पे पहला नंबर ऑप्शन पे मैं क्लिक करूंगा, जो कि unblock virtual debit card वाला ऑप्शन पे, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा और उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे मेरा जो अकाउंट का लास्ट चार अंक का नंबर दोस्तों शो होगा और यहाँ पे दोस्तों मेरा जो कार्ड का नंबर शो होगा, ठीक है, पाँच छह डी का और लास्ट चार अंक का नंबर शो होगा। तो आपको एटीएम कार्ड को unblock करने के लिए फिर लास्ट में आपको चले आना है और यहाँ पे दोस्तों आपको करने के कंफर्म वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। तो जैसा कि यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा और उसके बाद आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे छह डी का ओटीपी आएगा। आपका सामने दोस्तों मैं unblock कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो ओटीपी आ चुका है और यहाँ पे दोस्तों मैं ओटीपी आपका सामने दोस्तों मैं डाल देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों मैं आपका सामने मैंने ओटीपी डाल देता हूँ, ठीक है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे सबमिट वाला ऑप्शन पे मैं क्लिक करूंगा। सबमिट वाला ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करूंगा और उसके बाद आपका सामने लाइव प्रूफ के साथ देख सकते हो virtual debit card unblocked successfully. और यहाँ पे दोस्तों टाइम भी देख लेना, ठीक है, रेफरल नंबर भी दोस्तों शो होगा। और यहाँ पे दोस्तों मैंने आपका सामने unblock करके मैं आपको दिखा दिया। लेकिन दोस्तों हो सकता है आपका unblock नहीं होगा, आपको दोस्तों transaction failed करके भी प्रॉब्लम को सामना करना पड़ सकता है। हो सकता है दोस्तों आपने अभी भी उस प्रॉब्लम को सामना करते होंगे। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों मैंने आपका सामने एटीएम कार्ड को unblock करके तो मैं आपको दिखा दिया। अगर दोस्तों देखिए इस तरीके से आपका जो एटीएम कार्ड unblock नहीं होगा, आपको दोस्तों transaction failed करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ेगा। तो उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, देखिए अभी दोस्तों मेरी बातों को ध्यान से सुनना, अभी मैं पहला नंबर स्टेप में आपको बताऊंगा, ठीक है। अगर दोस्तों आपने आज ही इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में अकाउंट ओपन किया, अगर आपने आज ही अकाउंट ओपन किया और दोस्तों आपका जो एटीएम कार्ड ब्लॉक तो रहेगा, आप दोस्तों जाके unblock करने के लिए जाओगे ना तो आपका एटीएम कार्ड दोस्तों unblock नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों एटीएम कार्ड का एक्सपायरी डेट एक्टिवेट होने के लिए दोस्तों 26 से 48 घंटे का समय लगेगा। आपको दोस्तों एक से दो दिन आपको वेट करना पड़ेगा, तभी दोस्तों आपका जो एटीएम कार्ड unblock होगा, ठीक है। अगर आपने आज ही अकाउंट ओपन किया तो अगर दोस्तों देखिए आपका जो अकाउंट ओपन करके दोस्तों काफी दिन हो गया, आपको दोस्तों फिर से transaction failed करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ रहा है, तो उसके बाद दोस्तों मैं आपको सेकंड नंबर तरीका बता देता हूँ। आपको कहना है दोस्तों आपने जहाँ पे भी अकाउंट आपने ओपन किया वहाँ पे आपको जाना है, ठीक है। जाके दोस्तों आपको प्रॉब्लम को बताना है कि मेरा जो इस तरह का प्रॉब्लम को सामना करना पड़ रहा है। तो उसके बाद दोस्तों हो सकता है कि आपने जहाँ पे भी अकाउंट ओपन किया वहां से दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। ये दोस्तों सेकंड नंबर तरीका। और अभी दोस्तों मैं आपको थर्ड नंबर तरीका मैं आपको बता देता हूँ। आपको कहना है दोस्तों ये जो ippb mobile banking application को डिलीट कर देना, डिलीट करके दोस्तों नया वाला एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, नहीं तो दोस्तों अपडेट कर लेना, ठीक है। अपडेट करने के बाद आपको दोस्तों फिर से नया तरीके से रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करते समय दोस्तों आप वाईफाई का इस्तेमाल ना करें और साथ ही दोस्तों आपका मोबाइल पे सिम कार्ड लगा हुआ होना चाहिए, जो सिम कार्ड का मोबाइल नंबर आपका बैंक अकाउंट के साथ लिंक है, और साथ ही दोस्तों रिचार्ज भी होना चाहिए। ये दोस्तों थर्ड नंबर तरीका, ठीक है। एप्लीकेशन को अपडेट करके नया तरीके से रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। अगर दोस्तों फिर भी आपका जो प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगा तो उसके बाद दोस्तों आपको फोर्थ नंबर तरीका मैं आपको बता देता हूँ। आपको कहना है दोस्तों ippb कस्टमर केयर से दोस्तों आपको बातचीत करना है, ठीक है। आपको दोस्तों कॉल करना है। कस्टमर केयर का मोबाइल नंबर दोस्तों one double five two double nine, इस नंबर से दोस्तों आपको कॉल करना है। लेकिन दोस्तों हर एक सिम कार्ड का मोबाइल नंबर से कॉल नहीं लगेगा। अगर आपका जियो का सिम है तो आपका दोस्तों डायरेक्टली कॉल लग जाएगा। अगर आपका जियो का सिम नहीं है, एयरटेल का सिम या बीएसएनएल का सिम या बीआई का सिम, तो आपको कहना है दोस्तों दस रुपये का टोल टाइम दोस्तों आपको रिचार्ज करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आप कॉल करोगे तभी दोस्तों लगेगा, वरना दोस्तों कॉल नहीं लगेगा, ठीक है। अगर आपका जियो का सिम है तो डायरेक्टली कॉल लग जाएगा। अगर आपका जियो का सिम नहीं है तो आपको दोस्तों टोल टाइम आपको रिचार्ज करना पड़ेगा, ठीक है। अभी दोस्तों आप ये मत समझना कि किसी और का मोबाइल नंबर से हम कॉल करेंगे तो लग जाएगा, ऐसा नहीं दोस्तों, आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से ही कॉल करना पड़ेगा। आपका दोस्तों जियो का नंबर आपने दोस्तों वही वाला मोबाइल नंबर से India post payment bank account के साथ लिंक करके रखा है, तभी दोस्तों कॉल लगेगा, ठीक है। ये हो गया दोस्तों फोर्थ नंबर तरीका। अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगा, आपको दोस्तों फिर से transaction failed करके प्रॉब्लम को सामना करना पड़ेगा। तो उसके बाद दोस्तों आपको करना है कि आपका जो नियरेस्ट ब्रांच में दोस्तों आपको जाना है, ippb ब्रांच में दोस्तों आपको जाना है, ठीक है। और वहां पे दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम के बारे में डिटेल्स में बताना है, ठीक है। ये हो गया दोस्तों पांच तरीके के बारे में। लेकिन दोस्तों इनमें से कोई ना कोई आपके लिए काम हो जाएगा और दोस्तों प्रॉब्लम भी सोल्व हो जाएगा। तो मैं आपको जो प्रोसेस बताया उन सारे प्रोसेस को आपको फॉलो कर लेना है। तो जहाँ पे दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा तो उसके बाद आपका जो एटीएम कार्ड unblock हो जाएगा। unblock होने के बाद आप फोन पे, गूगल पे, पेटीएम एप्लीकेशन के अंदर आपका जो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट को ऐड करके यूपीआई पिन सेट करके आप इस्तेमाल कर पाओगे, ठीक है। लेकिन दोस्तों इनमें से आपका कोई ना कोई प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इन सारे प्रोसेस को आपको फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगा तो दूसरे नंबर प्रोसेस, अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगा तो तीसरे नंबर प्रोसेस, अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगा चार पांच, इस तरह दोस्तों आपको सारा का सारा प्रोसेस आपको अप्लाई करके देखना, हो जाएगा दोस्तों आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो आशा करता हूं दोस्तों मेरे बात आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। अगर आपका मन में फिर भी कुछ भी डाउट है, कुछ भी प्रॉब्लम है, तो दोस्तों मेरा वीडियो का कमेंट बॉक्स में आपका जो भी डाउट है, प्रॉब्लम आप कमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों इतना वीडियो टॉपिक के बारे में, वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना। अगर आपको इस वीडियो को देखने के बाद आपको कुछ भी फायदा हुआ तो भाई मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।